लोकसभा चुनाव दरवाजे पर हैं दोस्तों, और भारतीय जनता पार्टी की जो प्रचार मशीनरी है वो सक्रिय हो गई है। एक बात साफ है, इस प्रचार मशीनरी के प्रचार में आप छलावा देखेंगे, आप झूठ भी देखेंगे और आप अर्ध सत्य देखेंगे। वो नहीं चाहते कि तू खबर की तह तक पहुँच, क्योंकि खबरों की इन्हीं गहराइयों में छिपा है राजनीति का असली खेल। न्यूज़ चक्र, खबर की गहराइयों को टटोलता। दिलचस्प बात यह है कि दोस्तों, अपने इस प्रचार में वो अपनी ही सरकार की आधिकारिक बातों को झुटला रहे हैं। मसलन ये जो वीडियो आप देख रहे हैं ना,
मैंने कहा था ना कैसी भी सिचुएशन हो मोदी जी हमें घर ले आएँगे। वॉर रुकवा दी पापा और फिर हमारी बस निकाली पापा।
इस वीडियो में आप देख रहे हैं कि तीन लोग ओवर एक्टिंग कर रहे हैं। एक बेटी रो रही है, अपने मां-बाप से कह रही है कि मोदी जी की वजह से हम जिंदा यूक्रेन से लौट आए। बेटी ये कहती है कि मोदी जी ने जंग रुकवा दी थी। मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा दोस्तों, इससे पहले जब मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान में चुनाव हुए थे तो क्या जेपी नड्डा और क्या AmitShah इस बात को खुलेआम मन से कहा करते थे कि प्रधानमंत्री NarendraModi की इतनी ताकत है कि उन्होंने यूक्रेन जंग को रुकवा दिया था। और अब लोकसभा चुनावों से पहले यह वीडियो सामने उभर कर आया है, सरासर झूठ, क्योंकि खुद विदेश मंत्रालय ने यह बात कही थी कि यह बात सही नहीं है। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता से साफ तौर पर पूछा गया था कि क्या प्रधानमंत्री NarendraModi ने यूक्रेन का युद्ध रुकवा दिया था ताकि भारतीयों को वहाँ से निकाला जा सके। तब विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता ने कहा था कि यह गलत बात है, अगर हम कुछ दिनों के लिए यूक्रेन युद्ध रुकवा सकते तो हम जंग को रुकवा देते, अगर हमारे बस में इतनी बात होती तो। सुनिए विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची ने उस वक्त क्या कहा था, सुनते हैं।
Extrapolating that to say that somebody is holding a bombing uh, or that, uh, you know, this is somewhere we are coordinating that, I think is, uh, is absolutely inaccurate. I don't think, if I could, if I could be more facetious, then it'll extrapolate itself. So I would, we would then order a resumption of bombing. I, I think that's, that's really, uh, getting a bit much ahead of ourselves.
मगर इस सच के बावजूद जेपी नड्डा हो, AmitShah हो या अब भारतीय जनता पार्टी का प्रचार तंत्र इस वीडियो के जरिए आप तक झूठ पहुँचा रहा है और लगातार पहुँचा रहा है। आज मैं सवाल पूछना चाहता हूँ कि क्या भाजपा का प्रचार यानी कि सिर्फ झूठ? और मैं नहीं भूला हूँ, प्रधानमंत्री NarendraModi ने विपक्ष पर हमला बोलते हुए एक बार क्या कहा था? झूठ बोलो, बार बार झूठ बोलो, भाजपा क्या प्रधानमंत्री NarendraModi के इसी मंत्र का अनुसरण कर रही है? सुनिए प्रधानमंत्री ने क्या कहा था।
झूठ बोलो, बार बार झूठ बोलो।
खुलेआम प्रचार के जरिए कहा जा रहा है कि प्रधानमंत्री ने यूक्रेन युद्ध रुकवा दिया था, जबकि यह गलत है। आपने सुना विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता ने यह बात कही, मगर भाजपा का यह प्रचार सामने उभर कर आता है। अब आप यह कह सकते हैं कि भैया यह सिर्फ एक वीडियो है। नहीं दोस्तों, इस वीडियो का झूठ मोदी सरकार के बड़े बड़े मंत्री जो हैं वो आगे फैला रहे हैं। और सांस थामिए, इसी झूठ को उनके पालतू पत्रकार भी अपने सोशल मीडिया हैंडल्स के जरिए आगे बढ़ा रहे हैं। वो पालतू पत्रकार कौन है कुछ देर बाद, मगर सबसे पहले आपके स्क्रीन पर यह हैं अश्विनी वैष्णव, रेल मंत्री हैं। इन्हें ध्यान देना चाहिए अपने मंत्रालय पर, मगर वो भी इस झूठ को आगे फैला रहे हैं। अश्विनी वैष्णव क्या कह रहे हैं आपकी स्क्रीन पर? वॉर रुकवा दी और फिर हमारी बस निकाली, विदेश में भी रखे हमारे ख्याल, तभी तो हैं सभी मोदी का परिवार। मैं सवाल पूछना चाहता हूं अश्विनी वैष्णव से, ये कैसा परिवार है? ये कैसा परिवार है जहां झूठ बोलने की जरूरत पड़ती है? मैंने आपको सुनाया विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता ने क्या कहा था। तो रेल मंत्री इस तरह से झूठ क्यों बोल रहे हैं? रेल मंत्री तो छोड़िए, सूचना प्रसारण मंत्री AnuragThakur वो क्या बोल रहे हैं दोस्तों आपके सामने? वो रक्षा करें सात समंदर पार, वो है हमारा परिवार, मोदी जी का परिवार। इस परिवार में अपना वजूद बनाए रखने के लिए, इस परिवार में अपना स्थान बनाए रखने के लिए इन मंत्रियों को झूठ बोलना पड़ रहा है। और मंत्री तो मंत्री, इनके पालतू पत्रकार दोस्तों, आपकी स्क्रीन पर यह है न्यूज 18 का पत्रकार, और न्यूज 18 का पत्रकार भी इसी वीडियो को आगे फैला रहा है, इसी झूठ को आप तक पहुंचा रहा है। ये क्या कह रहा है? कैसे भी हो वापस लाएगा वो, new ad campaign by BJP. इत्तेफाकन दोस्तों, ये वो पत्रकार है जिस पर दंगा भड़काने को लेकर केस दर्ज है। मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूं, इस पत्रकार को, जो कि देश के सबसे धनी आदमी मुकेश अंबानी के चैनल न्यूज 18 में काम करता है, इसे यह गलत बयानी करने की क्या जरूरत पड़ रही है? इस झूठ को यह आगे क्यों फैला रहा है? यह तो कल्पना से विचित्र है दोस्तों। 2014 से पहले टीवी न्यूज के पत्रकारों का काम होता था कि अगर कोई गलत बयानी सत्ता कर रही है, अगर कोई झूठ सत्ता परोस रही है, तो आप उसे एक्सपोज करें। कायदे से इस पत्रकार को विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची के उस बयान को आपको सुनाना चाहिए था और भाजपा को कटघरे में रखना चाहिए था उसके झूठ के लिए, मगर आप खुद देख रहे हैं कि वो इस झूठ का प्रचार प्रसार कर रहा है।
इसीलिए मैं आपसे बार बार कहता हूँ, यह बराबरी का मुकाबला नहीं है दोस्तों। एक तरफ पूरा प्रचार तंत्र जिसका फोकस सिर्फ झूठ पर होता है, वो झूठ के सहारे विपक्ष पर हमला करता है और इसमें मदद इसके जैसे पत्रकार करते हैं। वो पत्रकार जो देश के सबसे ज्यादा देखे जाने वाले चैनल में काम कर रहे हैं, वो पत्रकार जो देश के सबसे धनी आदमी के चैनल में काम कर रहे हैं, और ऐसा ये लगातार करते हैं, बार-बार करते हैं। इस वक्त विपक्ष पर निशाना साधा जा रहा है हर बात को लेकर, चाहे सीट शेयरिंग को लेकर हो। मगर बड़ा सवाल यह कि क्या इन पत्रकारों में हिम्मत है सत्ता से एक भी सवाल करने की? और सबसे दिलचस्प बात यह है दोस्तों कि भाजपा का प्रचार तंत्र बिल्कुल उलूल जुलूल स्तर पर चल रहा है। जैसा कि आप जानते हैं कि शत्रुघ्न सिन्हा टीएमसी की तरफ से चुनाव लड़ेंगे, वो उनके कैंडिडेट हैं। अब भाजपा के प्रचार तंत्र का जो मुखिया है अमित मालवीय, वो शत्रुघ्न सिन्हा की किसी पुरानी मूवी का एक क्लिप चला रहा है जिसमें बतौर अभिनेता शत्रुघ्न सिन्हा एक औरत के साथ दुष्कर्म कर रहे हैं, उसके पीछे भाग रहे हैं। और अमित मालवीय क्या कहता है? इन जैसे लोगों को टीएमसी टिकट दे रही है जो लड़कियों के साथ दुष्कर्म करते हैं। अरे भाई मालवीय, एक व्यक्ति जो स्क्रीन पर रोल करता है और ऑफ स्क्रीन जो काम करता है उसमें जमीन आसमान का फर्क होता है। और सबसे बड़ी बात यह ना भूलें, शत्रुघ्न सिन्हा अपनी जिंदगी के, अपने राजनीतिक जीवन के 80% हिस्से में भाजपा के साथ थे। सबसे पहले वो चुनावी मैदान में आए थे जब Congress की तरफ से राजेश खन्ना थे और भाजपा की तरफ से शत्रुघ्न सिन्हा। और ये ना भूलें, 2014 में वो भाजपा की तरफ से लोकसभा से चुनाव जीते थे। तो क्या कहा जाए, इससे पहले जो भाजपा ने लगातार शत्रुघ्न सिन्हा को टिकट दिए, चुनाव लड़वाए, तो क्या वो एक ऐसे व्यक्ति को चुनाव में टिकट दे रहा था जो औरतों के साथ दुष्कर्म करता है? सबसे पहली बात, अमित मालवीय, इन दो तस्वीरों पर गौर करो तुम। यहाँ पर अमित मालवीय दिखाई देता है आईआईटी बीएचयू छात्रा के साथ जिन लोगों ने कथित तौर पर दुष्कर्म किया था, दुष्कर्म करने का आरोप है, उनके साथ ही अमित मालवीय दिखाई दे रहा है। तो इससे तुम्हारे चरित्र के बारे में क्या पता चलता है अमित मालवीय? इनकी सोच देखो दोस्तों, जो व्यक्ति सिनेमा स्क्रीन पर किरदार निभा रहा है, क्या उसके आधार पर हम उसके चरित्र का फैसला करें? उस लॉजिक से तो अनुपम खेर आपके बहुत बड़े समर्थक हैं। आपको उनकी फिल्म याद है कर्मा? कर्मा के अंदर वो डॉक्टर डैंग का किरदार निभाते हैं, वो डॉक्टर डैंग जो भारत को नेस्त नाबूद कर देना चाहता है, खत्म कर देना चाहता है। तो क्या यह माना जाए कि एंटी नेशनल्स जो है वो भाजपा का समर्थन कर रहे हैं?
अरे बेटा मालवीय, कुछ इसका भी इस्तेमाल करो। मैं जानता हूं कि तुम जो मर्जी कह देते हो और प्रचार तंत्र के जरिए उसे वायरल कर दिया जाता है, मगर प्रचार के स्तर को जरा एक लेवल पर रखो, उसे इतना नीचे मत गिराओ। और जहां तक महिला सम्मान की बात है तो मैं नहीं भूला हूं, मणिपुर में हालात बद से बदतर हो गए हैं और अब तक वहां के मुख्यमंत्री बीरेन सिंह को पद से नहीं हटाया गया है। बृजभूषण शरण सिंह, इससे टिकट मिल जाएगा जहां तक मुझे पता है। क्या कहना चाहोगे तुम इस बारे में? कुलदीप सिंह सेंगर किस पॉलिटिकल पार्टी का सदस्य था? सबसे बड़ी बात, हाल ही में हाईकोर्ट को दखल देना पड़ा था और यह कहना पड़ा था कि भाजपा बार-बार बलात्कारी राम रहीम को पैरोल पर जो रिहा कर रही है वो गलत है। आगे से जब इस व्यक्ति को आप पैरोल पर रिहा करेंगे तो पहले हमारे पास आएंगे। नौ बार भाजपा इस व्यक्ति को पैरोल पर रिहा कर चुकी है। प्रचार का स्तर कहां चला रही है भाजपा? सबसे बड़ी बात, अपने गिरेबान में झांकिए। जब आप नारी अस्मिता की बात करते हैं तो आजाद भारत के इतिहास में ऐसी कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं हुई जिसने नारी अस्मिता के नाम पर देश के साथ इतना बड़ा मजाक किया हो। चाहे वो बृजभूषण शरण सिंह हो, चाहे वो उन्नाव हो, चाहे कुलदीप सिंह सेंगर हो, चाहे मणिपुर हो, ढेरों मिसालें मैं आपको दे सकता हूं। सबसे बड़ी बात, जम्मू के कठुआ में एक आठ साल की मासूम के साथ दुष्कर्म और फिर उसकी हत्या कर दी जाती है मंदिर के अंदर। और फिर जो लोग इसके जिम्मेदार थे उनके पक्ष में भाजपा के नेता रैली निकालते हैं। ऐसा कभी नहीं हुआ दोस्तों। सोच के भी सिहरन पैदा होती है कि अगर निर्भया कांड 2014 के बाद हुआ होता, मुझे नहीं लगता उन पांच लोगों को फांसी लगती। मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि उसमें भी किसी ना किसी तरीके से राजनीति सामने आ जाती। निर्भया के चरित्र के बारे में भाजपा प्रचार तंत्र लगातार हमला बोलता, क्योंकि याद कीजिए हाथरस के अंदर जो कांड हुआ था, तब इनके मीडिया ने हाथरस की गुड़िया के चरित्र के बारे में सवाल उठाया था। यह सब हो रहा है अमृतकाल में, यह सब हो रहा है संगोल युग में, और शर्म इनको मगर आती नहीं। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।